जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो के साथ। मैं हूं Sanjeev Kainthla और आप देख रहे हैं Him Educare YouTube channel. साथियों, पिछली वीडियो में आपने देखा था, मैंने आपके लिए हिमाचल प्रदेश जनरल नॉलेज के 20 क्वेश्चन लाए थे जो आपको बहुत पसंद आए, और आज मैं फिर से आपके लिए 20 क्वेश्चन लेकर आया हूं। ये क्वेश्चन आपको हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल का जो एग्ज़ाम आपका 27 मार्च को होने वाला है उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। आप इस वीडियो को लगातार दो या तीन बार देखेंगे तो आपको ये क्वेश्चन जो है बिल्कुल याद हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार जुड़े हुए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ में बेल आइकन है, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि जो मैं आपके लिए वीडियो डालूंगा उसकी आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन आती रहेगी और आप उसका आनंद ले सकेंगे और आप जो है अपना एग्ज़ाम में जल्दी से जल्दी जो है अच्छी तैयारी कर सके। तो दोस्तों, एक और बात तो आपको मैं बताना चाहता हूं कि यदि आपने हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैंने जो क्वेश्चन पेपर है 2010 से 2020 तक के सभी जितने भी पेपर हुए हैं सभी पेपर सॉल्व करके वीडियो बनाई है। यदि आपने नहीं देखी है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा पुलिस प्लेलिस्ट का, उसमें आप देख सकते हैं, सभी आपको जो क्वेश्चन पेपर उसमें देखने को मिलेंगे और आप उसमें अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। और इसमें आज का पहला प्रश्न है, प्रदेश के वनों में वृक्ष एवं पौधों की लगभग कितनी प्रजातियां हैं जो आपकी औषधियों में प्रयोग की जाती है? औषधियों में कितनी प्रजातियां हैं वनों और पौधों की जो आपको हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है? तो इसमें आपको ऑप्शन है 500, 1200, 1500 या 2000। तो इसका जो सही आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी, 1500 ऐसी प्रजातियां हैं हिमाचल प्रदेश में पेड़ पौधों की और वृक्षों की जो आपकी औषधि के काम आती है। अगला जो प्रश्न है आपके लिए, भीम धसूतरी नामक जोत संबंध हिमाचल प्रदेश के किस जिले से है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि जो आपका भीम धसूतरी जोत है, दर्रा है, ये किस जिले में है? तो इसका जो चार ऑप्शन है लाहौल स्पीति, मंडी, कांगड़ा, चंबा और कुल्लू। तो ये कांगड़ा और चंबा को जोड़ता है, ये एक जोत है, ये दर्रा है जो कांगड़ा और चंबा को जोड़ता है। पहले भी ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है, आप इसको बिल्कुल याद कीजिएगा। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में सेब का सबसे बड़ा बाग किसके द्वारा लगाया गया था? सबसे पहले जो है सेब का बाग किसके द्वारा लगाया गया था? तो यहाँ पे आप देख सकते हैं captain A A Lee, John Crystal, sir Henry और लेडी माउंटबेटन। तो यहाँ पर पूछा गया है कि हिमाचल प्रदेश में सेब का सबसे पहला बाग जो लगाया था वो लगाया था कैप्टन ली ने। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, अर्ली कुंवारी, पूसा दीपाली, इम्प्रूव्ड जापानी, Pusa snowball one, Pusa snowball K one और पूनम किस सब्जी की जो आपके किस्में है? तो फूल गोभी, गांठ गोभी, टमाटर या आलू। तो ये आपकी जो फूल गोभी है, ये सभी जो आपको इसकी फसलें देखने को मिलेगी। अगला प्रश्न है, चंबा कलम का विकास चंबा के किस राजा के काल में हुआ था? हरिचंद, राय सिंह, विजय सिंह, मान सिंह। तो इसका जो सही आंसर होगा आपके ऑप्शन नंबर बी, राय सिंह द्वारा इसका विकास किया गया था। अगला प्रश्न है, पोंटा घाटी हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? पोंटा घाटी कांगड़ा, मंडी, सिरमौर या कुल्लू। तो सभी लोग जानते हैं इसका आंसर सिरमौर जिले में जो है पोंटा घाटी स्थित है। अगला प्रश्न है, प्रसिद्ध कलाकार, चित्रकार एवं साहित्यकार निकोलस रोरिक ने अपने जीवन का बहुमूल्य 20 वर्ष हिमाचल प्रदेश में के किस स्थान पर व्यतीत किए थे? तो आपका बागसुनाथ कांगड़ा, नगर कुल्लू, संजौली शिमला या फिर चैल चौक मंडी। तो आपका जो सही आंसर होगा ये आपके नगर कुल्लू में जो आपके निकोलस रोरिक ने अपने 20 वर्ष बिताए थे। नेक्स्ट है, किन्नौर जिले में स्थित संजय विद्युत परियोजना की उत्पादन क्षमता कितनी है? जो संजय जल विद्युत परियोजना है ये पहली भूमिगत परियोजना है हिमाचल प्रदेश की, तो इसकी जो उत्पादन क्षमता है ये 120 मेगावाट होगी। नेक्स्ट है आपका हिमाचल प्रदेश में कौन सा जिला सेब उत्पादन में शीर्ष पर है? तो आप सभी जानते हैं कि कौन सा जिला सेब उत्पादन शीर्ष में है, सिरमौर, किन्नौर, कुल्लू और शिमला। तो सही आंसर आपका हो जाएगा इसमें जो आपके शिमला जिला है ये सेब उत्पादन शीर्ष में आता है। नेक्स्ट है, नाथपा झाकड़ी परियोजना में हिमाचल प्रदेश की कितनी जो है हिस्सेदारी है? हिमाचल प्रदेश की कितनी हिस्सेदारी है नाथपा झाकड़ी परियोजना में? तो आप इसमें देखते हैं चालीस, पैंतीस, तैंतीस या तीस। तो सही आंसर आपका हो जाएगा तीस प्रतिशत नाथपा झाकड़ी परियोजना का जो है हिमाचल प्रदेश का हिस्सा है। जो बाकी सेवेंटी परसेंट है वो अदर स्टेट्स का है। नेक्स्ट है, ब्रजेश्वरी मंदिर जिसे महमूद गजनवी की सेना ने नष्ट कर दिया था, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? ब्रजेश्वरी मंदिर, ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार पूछा गया है कि ब्रजेश्वरी मंदिर पर मोहम्मद गजनवी ने, महमूद गजनवी ने कब आक्रमण किया था? तो आपको आंसर होगा 1009 में। और ये किस डिस्ट्रिक्ट में है? तो आप देख सकते हैं ये कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। महमूद गजनवी द्वारा जो है यहाँ पे आक्रमण किया गया था 1009 में। नेक्स्ट है, निम्न में से असत्य कथन की पहचान कीजिए। इसमें से असत्य क्या है? ब्यास नदी बजौरा के स्थान पर मंडी जिले में प्रवेश करती है, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपका उदल, लूणी, राणा, हंसा तथा बाकर आदि मंडी जिले के ब्यास की प्रमुख सहायक नदियां हैं, ये भी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है आपका उदल नदी बड़ा बंगाल की बर्फीली पहाड़ियों से निकलती है, ये भी बिल्कुल सही है। तो आपका सिकंदर धार जो है शिमला जिले में है, ये गलत है। जो सिकंदर धार है ये कुल्लू जिले में है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। कुल्लू जिले में हिडिंबा देवी की याद में कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो यहाँ पे है दशहरा, डूंगरी, सेंज या भूंड। तो इसका जो सही आंसर होगा ये जो हिडिंबा की याद में मनाया जाता है ये <clears throat> डूंगरी मेला मनाया जाता है। नेक्स्ट है चंबा कलम में किस चित्रकार के चित्र बहुत लोकप्रिय है जो कि सत्रह सौ पैंसठ में गुलेर से चंबा गया था? तो ये आपका निक्का जो कलाकार थे, एक चित्रकार थे, इनके जो चित्र है लोकप्रिय, बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय थे। अगला प्रश्न है, शिवालिक क्षेत्र में विवाह के अवसर पर गाए जाने वाले हंसी मजाक वाले गीतों को क्या कहते हैं? हंसी मजाक में जो गीत गाए जाते हैं शिवालिक क्षेत्र के विवाह में तो उसको कहते हैं लहाणो, शाबरो, लौकी या लोट लोस्टी। तो इसका सही आंसर होगा आपके लहाणो, लहाणो उसको कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका सिरमौर राज्य में अधिकतम शास अधिक अंतिम शासक का नाम। सिरमौर रियासत के जो अंतिम शासक थे मान सिंह, राजेंद्र प्रकाश, पदम सिंह या नौरंग सिंह। तो राजेंद्र प्रसाद जो है सिरमौर राज्य के अंतिम शासक थे। नेक्स्ट है आपका प्रदेश के किन्नौर जिले में किस स्थान पर भारत सरकार द्वारा खाद्य प्रसंस्करण फूड प्रोसेसिंग इकाई की स्थापना की गई? तो ये आपके धौला कुआं में जो है इसकी स्थापना की गई है फूड प्रोसेसिंग सेंटर की। नेक्स्ट है आपका निम्न में से कौन सा जोड़ा गलत है? आपको इसमें देखना है कि कौन सा जोड़ा गलत है। गिरीबाटा परियोजना ये सिरमौर में है, बिल्कुल सही है। फिर आपका थिरोड़ जल विद्युत परियोजना ये जो है गलत है। थिरोड़ जल विद्युत परियोजना जो है चंबा में है। आंध्रा जल विद्युत परियोजना ये शिमला जिले में है, बिल्कुल सही है। बेनवा जल विद्युत परियोजना ये कांगड़ा में है, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा कि थिरोड़ जल विद्युत परियोजना यहाँ पे गलत होगा, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर तो सही है बट जो थिरोड़ जल विद्युत परियोजना है ये चंबा में है। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध भीमा काली मंदिर कहाँ पर है? बहुत ही महत्वपूर्ण है। सराहन, रामपुर, निर्मल, त्रिलोकपुर। तो यहाँ पे है आपका सराहन में स्थित है। और इस वीडियो का जो लास्ट प्रश्न है, प्रदेश की महिलाओं का कृषक नृत्य निम्नलिखित में से कौन सा है? जो प्रदेश की महिलाएं हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये आपको आपके सामने लेकर आया हूँ। प्रदेश की महिलाओं का कृषक नृत्य निम्न में से आपका कौन सा है? ये है आपका गद्दी। तो दोस्तों आज हमने इसके 20 क्वेश्चन डिस्कस किए, जिसके जो 20 क्वेश्चन है वो हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किए हैं, आप उसको एक बार ज़रूर देखिएगा। और यदि आपने हिमाचल प्रदेश पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो पूरे क्वेश्चन पेपर है, बहुत सारी वीडियो मैंने बनाई है, सिलेबस बनाया है, वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा पुलिस प्लेलिस्ट का, तो वहाँ पे देख सकते हैं आप, एक सभी वीडियो आपको एक साथ देखने को मिलेगी। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि आप पहली बार मेरे चैनल में जुड़े हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन ऑन करके आपको जितनी मैं वीडियो बनाऊंगा उसकी डायरेक्ट नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।